कहते हैं न जब आदमी को गुस्सा आता है तो वे हैवान बन जाता है इसलिए बुजुर्गों ने हमेशा ये कहा है कि अपने गुस्से को सम्हाल कर रखें ऐसा ही कुछ देखने में आया म्याना थाना अंतरगत हुए दादी और पोती की हत्या के मामले में जसमें शुरू से ही हत्या पृतित हो रही थी हाला कि इस कातिल ने इसको दुरगटना का रूप देने की भरसक कोशिश की लेकिन अनुबर ना होने की चलते वे काम्याब नहीं हो पाया बता दे कि चार दिन पहले म्याना में डवल मर्डर मिस्ट्री बन कर रह गई थी जिसकी रूप नानी भधोरी और उसकी मासूम पोती अनिका की हत्या कर दी गई थी इस घटनक्रम में रूप नानी का सबसे छोटा बेटा शुरू से ही पुलिस की आपों में खटक रहा था वहीं दीपक वेवेक्ती है जिसने दोनों की मौत के बारे में पुलिस को सूश्रा भी दी लेकिन दीपक की बाते और दोनों मृतक के शवों को की बाते एक सी प्रतीत नहीं हो रही थी पुलिस को पहले से ही दीपक पर शप्था कि कही ना कहीं कुछ गरबढ है क्योंकि दीपक शुरू से ही कहता आ रहा था कि करेंट लगने से दोनों की मौत हुई जबकि महीला और मासुम बच्ची के शब को देकर समझ में आ रहा था कि घटना करेंट के कारण नहीं हुई क्योंकि पूरे आंगर में खुन फैला हुआ था जब इस मामले में पुलिस धाना प्रभारी ने पूच्टा शुरू की तो पहले दीपक मना करता रहा लेकिन बाद में वै टूट गया उसने पूरी हत्या का विवरंट पुलिस को दिया दीपक ने बताया कि उसने अपने मामा के चने बेना बताए बेज दिये थे और उसका पैसा भी खर्च कर दिया था जिस से नाराज होकर दीपक ने अपनी मा की हत्या कर दी मा की गोध में उसकी भती जी भी थी जो कटना के चलते गिर गई जिसके बाद वे रोने लगी जिस से दीपक का गुस्ता और बढ़ गया उसके बाद उसने करेंट की तार को अनिका के गले में बांध कर उसे कई जगा करेंट लगाया उसे जब तक करेंट लगाया जब तक उसकी मौत नहीं हो गई के बाद उसने जूटी कहानी रशी और शवों को हॉस्पिटल भी ले गया और लोगों को बताना शुरू किया कि करेंट से मौत हुई इस समंद्ध में मर्टिका के बालक जो घर में रहता है दीपक उससे पूच्ताच की गई तब उसने प्रशम देश्टा यह बताया कि दोनों को करेंट लगना से इनकी मोत हो गई सकते लेकिन उसमें तक्षों की चान मीन करी तब यह इस वस्ट हुआ कि मर्टिका को और वालिका को दीपक नहीं लट्च से मार्किट करके हच्या किये और उसका पैसे मर्टिका से मांगा था दीपक ने मर्तिका ने पाइसे नहीं दिये और उसी बात पर से विवाद हुआ और आवेज में आके आरोपी दीपक ने मर्तिका और एक बालिखा की निर्वन तरीके से हट्टे की गए उस मामले की छान्विन के लिए और प्रोवेशनर डीएसटी को चान्विन के लिए निर्ट किया गया और उन्हान ने गहन कुछताज करने के बाद मामले में सफलता प्राप्तिकी और डीपक को गिरवदार किया गया है और एक बड़ी सफलता पुलिस को हाट लगिया रेसर क्या रीजनतता पैसे क्यों मांगे के नशे का अधी था अधी नशे का आधी नहीं था लेकिना चुकि आउपी उस हावेध में आके और पैसी की लाल्सा माँ से माने की इचा रख था ता और नही दिया इस इस नहीं के रख धी तर बच्छी की हसे प्योंड को और